नामांकन। पांडे गणपत राय के एक शहादत दिवस पर कई कार्यक्रमों का आयोजन, मुख्यमंत्री समेत कई नेताओं ने दी श्रद्धांजलि। और मौसम का मिजाज बदलने से रांची समेत राज्य के कई जिलों में गर्मी से मिली थोड़ी राहत। आज और कल कई जगहों पर तेज हवा के साथ हल्की फुल्की बारिश के आसार। नमस्कार, आप देख रहे हैं खबरें झारखंड। इस वक्त की तमाम ताजा तरीन और अहम खबरों को लेकर हाजिर हूं मैं राहुल शर्मा। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सिविल सेवा दिवस के अवसर पर वर्ष 2021 के लिए लोक प्रशासन उत्कृष्टता पुरस्कार प्रदान किए हैं। केंद्र और राज्य सरकारों के संगठन और जिला प्रशासन के असाधारण और अभिनव कार्यों को सम्मानित करने के लिए ये पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं।
हर सप्ताह एक डेढ़ घंटा वर्चुअली ये जो अवार्ड विनर है वे अपने ही राज्य से इस पूरी कल्पना क्या थी, कैसे शुरू किया, कौन सी कठिनाई आई, पूरा प्रेजेंटेशन दे वर्चुअली इन सबको, ट्रेनीज को, क्वेश्चन आंसर्स हो। और हर सप्ताह ऐसे दो अवार्ड विनर्स के साथ अगर विशेष चर्चा हो तो मैं समझता हूं कि जो नई पीढ़ी आ रही है उनको एक प्रैक्टिकल अनुभव, बातें चीतों का लाभ मिलेगा। और इसके कारण जिन लोगों ने इस काम को अचीव किया है उनको भी इस काम के प्रति जुड़े रहने का एक आनंद आएगा। धीरे धीरे उसमें इनोवेशन होते रहेंगे, एडिशन होता रहेगा। दूसरा एक काम, ये जो आज 16 साथियों को यहां अवार्ड मिला है, हम सभी देश के 700 से भी अधिक जो जिले हैं उन सबको निमंत्रित करें कि इन 16 में से आप किसी एक स्कीम को सिलेक्ट कीजिए किसी एक व्यक्ति को इंचार्ज बनाइए और आप तीन महीने छह महीने के प्रोग्राम के अंतर्गत इसको कैसे लागू करेंगे, लागू करने की दिशा में क्या करेंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम दिल्ली के लाल किले में श्री गुरु तेग बहादुर जी के 400वें प्रकाश पर्व समारोह में हिस्सा लेंगे। इस अवसर पर प्रधानमंत्री उपस्थित लोगों को संबोधित करेंगे और स्मारक सिक्का, इसके अलावा डाक टिकट भी जारी करेंगे।
प्रधानमंत्री उपस्थित लोगों को संबोधित करेंगे और स्मारक सिक्का और डाक टिकट जारी करेंगे। कार्यक्रम का आयोजन भारत सरकार, दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधन समिति के सहयोग से कर रही है। आयोजन के दौरान रागी और देश के विभिन्न भागों के बच्चे शबद कीर्तन में भाग लेंगे। गुरु तेग बहादुर जी के जीवन पर भव्य ध्वनि और प्रकाश कार्यक्रम भी आयोजित होगा। इसके अलावा सिख गतका के पारंपरिक मार्शल आर्ट कौशल का भी प्रदर्शन होगा। ये कार्यक्रम धर्म, मानवीय मूल्य, आदर्शों और सिद्धांतों के लिए जीवन न्यौछावर करने वाले नौवें सिख गुरु गुरु तेग बहादुर जी के शिक्षण पर आधारित होगा। चार सौवें प्रकाश पर्व पर दो दिन का आयोजन कल लाल किला परिसर में शुरू हुआ। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अपने उद्घाटन संबोधन में कहा कि देश के प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में गुरु तेग बहादुर जी के प्रति अपार श्रद्धा है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के रूप में श्री नरेंद्र मोदी सौभाग्यशाली हैं कि गुरु तेग बहादुर जी का चार सौवां प्रकाश पर्व उनके कार्यकाल में आयोजित हो रहा है। अमित शाह ने कहा कि गुरु तेग बहादुर जी हिंद की चादर जगत गुरु के रूप में लोग।
ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन आज से दो दिवसीय भारतीय यात्रा पर हैं। श्री जॉनसन कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से द्विपक्षीय मुद्दों पर विचार विमर्श करेंगे।
दो दिवसीय यात्रा पर गुरुवार को भारत आ रहे हैं। जॉनसन 21 अप्रैल को गुजरात के अहमदाबाद से यात्रा की शुरुआत करेंगे। ये पहली बार होगा जब ब्रिटेन का कोई प्रधानमंत्री भारत के पांचवें सबसे बड़े राज्य और ब्रिटेन में लगभग आधी ब्रिटिश भारतीय आबादी के पैतृक घर गुजरात का दौरा करेंगे। ब्रिटिश प्रधानमंत्री अपनी दो दिवसीय यात्रा के दूसरे चरण में शाम को नई दिल्ली पहुंचेंगे। शुक्रवार को जॉनसन का राष्ट्रपति भवन में औपचारिक स्वागत किया जाएगा। बाद में वो महात्मा गांधी की समाधि पर पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। इसके अलावा वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे, जिसमें दोनों देशों के बीच रणनीतिक रक्षा, राजनयिक और आर्थिक साझेदारी पर गहन चर्चा होने की उम्मीद है। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता के मुताबिक भारत और ब्रिटेन के बीच गहरे और ऐतिहासिक संबंध रहे हैं, जिसे 2021 में भारत यूके वर्चुअल शिखर सम्मेलन के दौरान व्यापक रणनीतिक साझेदारी के तहत और मजबूत किया गया था।
दोनों प्रधानमंत्री रोडमैप 2030 के कार्यान्वयन की समीक्षा करेंगे और द्विपक्षीय संबंधों को सुदृढ़ करने के साथ साथ आपसी सहयोग को और मजबूत करने के लिए अपना दृष्टिकोण निर्धारित करेंगे। दोनों नेता साथ ही पारस्परिक हित के क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर भी विचारों का आदान प्रदान करेंगे। 2004 से भारत और ब्रिटेन के बीच रणनीतिक साझेदारी है। वहीं हाल ही में ब्रिटेन की विदेश मंत्री लिज ट्रस ने अपने भारतीय समकक्ष डॉक्टर एस जयशंकर के साथ बातचीत के लिए नई दिल्ली का दौरा किया था। भारत और ब्रिटेन के बीच मुफ्त व्यापार समझौते पर बातचीत जारी है। गौरतलब है कि ब्रिटेन भारत में सबसे बड़ा निवेशक है, जिसका कुल निवेश लगभग 19 अरब डॉलर के करीब है। ब्रिटिश पीएम के इस अहम दौर से दोनों देशों के बीच संबंध तो प्रगाढ़ होंगे।
राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के पहले और दूसरे चरण के लिए नामांकन प्रक्रिया तेज हो गई है। पहले चरण के लिए 14 और दूसरे चरण के लिए 19 मई को वोट डाले जाएँगे। इधर पहले चरण के लिए कल पूरे राज्य में तीन हजार चार सौ नवासी उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र दाखिल किया। ग्राम पंचायत सदस्यों के लिए एक हजार दो सौ उन्यासी महिलाओं ने और नौ सौ तिहत्तर पुरुष उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किया। ग्राम पंचायत मुखिया पद के लिए तीन सौ चौरासी महिलाओं ने, जबकि 307 अन्य ने नामांकन दाखिल किया। पंचायत समिति सदस्य में 200 महिला और 217 अन्य ने नामांकन दाखिल किया। इसके अलावा जिला परिषद सदस्य के लिए उनचालीस महिलाओं और 90 अन्य ने नामांकन किया। राज्य में सबसे अधिक पाकुड़ जिले में नामांकन दाखिल किया गया। जिले में कुल 260 उम्मीदवारों ने ग्राम पंचायत सदस्य के लिए नामांकन किया, जबकि ग्राम पंचायत मुखिया के लिए दुमका जिले में सबसे ज्यादा चौरासी उम्मीदवारों ने नामांकन पर्चा दाखिल किया। इधर गिरिडीह जिले के गांडेय थाना क्षेत्र के डोकीडीह पंचायत के मुखिया प्रत्याशी जाकिर हुसैन और उनके तीन समर्थकों को देश विरोधी नारा लगाने के आरोप में पुलिस ने आज गिरफ्तार कर लिया। गिरिडीह के सदर एसडीपीओ अनिल कुमार सिंह ने बताया कि कल जाकिर हुसैन मुखिया पद के नामांकन के लिए जा रहे थे, तभी देश विरोधी नारेबाजी की गई थी। वीडियो वायरल होने के बाद इस मामले की जाँच तेज कर दी गई थी। गांडे थाना प्रभारी हसनैन खान ने बताया कि पुलिस ने छापेमारी कर इन राष्ट्र विरोधी नारेबाजी करने वालों को गिरफ्तार कर लिया है। और अब कोरोना अपडेट। देश में कोविड के मामलों में एक बार फिर तेजी देखने को मिल रही है। पिछले 24 घंटे के दौरान देश में 2380 नए संक्रमितों की पहचान की गई है, जबकि इस अवधि में 1231 संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में कोविड के 13,433 मामले सक्रिय बने हुए हैं। इधर झारखंड में पिछले 24 घंटे के दौरान चार नए संक्रमितों की पहचान की गई है। ये सभी संक्रमित रांची जिले के हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार राज्य में कोविड के 18 मामले सक्रिय हैं।
देश में कोरोना के खिलाफ जारी जंग में टीकाकरण अभियान भी तेज गति से जारी है। देश भर में अब तक एक अरब सतासी करोड़ सात लाख आठ हजार एक सौ ग्यारह से अधिक कोविड के टीके लगाए जा चुके हैं। इधर गढ़वा जिले के उपायुक्त रमेश घोलप ने आज सदर अस्पताल का औचक निरीक्षण किया। मौके पर उपायुक्त ने बताया कि अस्पताल में लापरवाही की सूचना मिलने पर यह निरीक्षण किया गया था। उन्होंने बताया कि कमियों को दूर कर मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सेवा देने की कोशिश की जाएगी। उपायुक्त ने बताया कि मरीजों के प्रति लापरवाही बरतने वाले चिकित्सकों और कर्मियों को कतई बख्शा नहीं जाएगा।
देखिए कुछ शिकायतें आम जनता के द्वारा लगातार प्राप्त होती रहती है, तो उसको लेकर आज हमने उप विकास आयुक्त, यहाँ के अनुमंडल पदाधिकारी और सिविल सर्जन के साथ सदर अस्पताल का निरीक्षण किया है। यहाँ जो पेशेंट्स है उनसे बात की है, यहाँ के जो सभी हमारे डॉक्टर्स है, पैरामेडिकल स्टाफ है, उनसे हम लोगों ने बात की है। जो भी समस्याएं हैं, जो भी इश्यूज है, उसको सॉर्ट आउट कराने के लिए और यहाँ पे जो भी पेशेंट आए उनको सरकार की तरफ से जो भी सुविधाएं सदर हॉस्पिटल में देनी होती है वो क्वालिटी के साथ मिले, इसके लिए हम लोग पूरा प्रयास।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्वतंत्रता सेनानी पांडे गणपत राय को चौसठवें शहादत दिवस पर विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित की। शहीद स्मारक पर शहीदों के नाम आज शाम में सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाएगा। मौके पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, सांसद संजय सेठ और विधायक सीपी सिंह समेत कई गणमान्य लोग मौजूद रहेंगे। गौरतलब है कि आज ही के दिन अठारह में अंग्रेजों ने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के नायक पांडे गणपत राय का रांची के जिला स्कूल के पास कदम्ब पेड़ पर फांसी दे दी थी। उधर जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा समेत कई राजनेताओं ने शहादत दिवस पर पांडे गणपत राय को नमन किया है। इधर गढ़वा जिले के चेतना गांव में बीएसएफ के शहीद जवान की पत्नी किरण देवी को बीएसएफ के असिस्टेंट कमांडेंट और सदर थाना प्रभारी कृष्ण कुमार ने उनके घर पहुंचकर सम्मानित किया। बीएसएफ के जवान लोकदेव तिवारी भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान फिरोजपुर सेक्टर में 4 दिसंबर 1971 को अपनी सीमा का रक्षा करते हुए शहीद हो गए थे। शहीद की पत्नी को सम्मानित करते हुए बीएसएफ के असिस्टेंट कमांडेंट ने कहा कि शहीद लोकदेव तिवारी को सर्वोच्च बलिदान का प्रमाण पत्र सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक द्वारा प्रदान किया गया है।
झारखंड। ये एक सात नाइनटीन सिक्सटी नाइन उन्नीस सौ उनहत्तर को सीमा सुरक्षा बल में ज्वाइन किए तथा चार बारह उन्नीस सौ इकहत्तर को पच्चीसवीं बटालियन सीमा सुरक्षा बल में तैनाती के दौरान देश की रक्षा करते हुए उन्होंने अपने प्राणों की बलिदान दिया। केस ये था कि चार दिसंबर उन्नीस सौ को आरक्षक लोकदेव तिवारी फिरोजपुर सेक्टर, जो पंजाब इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर है, अगर ये कोई आज के तारीख में भी कोई मकान बनाना चाहते हैं तो चार हज़ार स्क्वायर फीट के अंदर में मकान बनाने के लिए जितना भी सीमेंट मिलेगा वो श्री सीमेंट कंपनी की तरफ से इनको दे दिया जाएगा। इसका एक सर्टिफिकेट हम दे रहे हैं जो हमारा और श्री सीमेंट कंपनी की तरफ से करार है, जिसमें ये साफ लिखा हुआ है चार हज़ार वर्ग।
फूफा जी 1971 में शहीद लोकदेव तिवारी 1971 में शहीद हुए थे और उन्हें आज कमांड बीएसएफ कमांडेंट के द्वारा सम्मानित किया जा रहा है। ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है।
और अब कुछ खबरें राज्य के विभिन्न जिलों से। राज्यपाल रमेश बैस से बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर ओंकार नाथ सिंह एवं सोका विश्वविद्यालय जापान के पूर्व अध्यक्ष और team leader doctor Yoshihisa Baba ने राजभवन में मुलाकात की। मौके पर राजभवन के अधिकारी भी मौजूद थे। केंद्रीय जनसंघर्ष समिति के नेतृत्व में Netarhat field firing range, Tutuapani, Tudrama dam और पलामू व्याघ्र परियोजना के विस्थापितों ने महुआ डांड से राजभवन के लिए पैदल मार्च निकाला। समिति के सदस्य पैदल मार्च कर रविवार को राजभवन के समीप डॉक्टर जाकिर हुसैन पार्क पहुंचेंगे। झारखंड प्रदेश महिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गुंजन सिंह ने नई दिल्ली में झारखंड कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने संगठन के कार्यक्रमों और सदस्यता अभियान की जानकारी श्री पांडे को दी। गढ़वा जिले में रमना डंडई मुख्य मार्ग पर बारातियों को ले जा रही एक बस के पलट जाने से दुल्हन समेत 45 लोग घायल हो गए। इनमें से तीन लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। सभी घायलों का इलाज गढ़वा सदर अस्पताल में किया जा रहा है। गुमला जिले में उपायुक्त सुशांत गौरव की अध्यक्षता में 100 दिवसीय रीडिंग कैंपेन की प्रगति समीक्षा की गई। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बोकारो जिले के जरीडीह थाना क्षेत्र के कल्याणपुर के पास हुई एक सड़क हादसे में बाइक सवार पति पत्नी की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। हादसे में पांच लोग जख्मी हो गए, जिनमें से दो की स्थिति चिंताजनक बताई जा रही है। घायलों का इलाज बोकारो जनरल हॉस्पिटल में चल रहा है। सरायकेला खरसावां जिला व्यवहार न्यायालय में जलजमाव की समस्या से निजात के लिए कार्य शुरू कर दिया गया है। नगर पंचायत और भवन निर्माण विभाग द्वारा संयुक्त रूप से तालमेल बनाते हुए दो करोड़ से अधिक की लागत से पास के नाले का जीर्णोद्धार और सफाई कार्य प्रारंभ हो गया है।
रांची के सिटी एसपी अंशुमान कुमार ने शहर के थानेदारों और डीएसपी के साथ पहली क्राइम मीटिंग की। मौके पर एसपी ने विधि व्यवस्था की थानावार जानकारी ली। इस दौरान उन्होंने सभी थाना प्रभारियों को कई दिशा निर्देश दिए। पलामू पुलिस की ओर से इनामी नक्सलियों के खिलाफ पोस्टर वार की शुरुआत की गई है। जिले के अलग अलग इलाकों में पुलिस ने इनामी नक्सलियों के घरों एवं गाँव के प्रमुख स्थानों पर आत्मसमर्पण को लेकर पोस्टर चिपका रही है, ताकि उन पर मानसिक दबाव बने और उनका मन सरेंडर करने के लिए बन जाए। गुमला जिले के एनएच तैंतालीस पर झारखंड छत्तीसगढ़ बॉर्डर स्थित शंख नदी के समीप अज्ञात वाहन की चपेट में आने से बाइक सवार एक वृद्ध महिला और एक युवक की मौत हो गई। हजारीबाग जिले में लोग गर्मी से परेशान हैं। गर्मी और लू ने लोगों का जीना मुहाल कर रखा है। इसका असर स्कूली बच्चों में भी देखने को मिल रहा है। लू लगने से मैट्रिक की परीक्षा देने के दौरान दो परीक्षार्थी बीमार हो गए। और अब मौसम का हाल, मौसम का मिजाज बदलने से रांची समेत राज्य के कई जिलों में गर्मी से थोड़ी राहत मिलती दिखाई दे रही है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के अनुसार आज और कल कई जगहों पर तेज हवा के साथ बारिश होने के आसार हैं। मौसम विभाग की ओर से गरज के साथ वज्रपात की चेतावनी जारी की गई है। वहीं 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएँ भी चलने की संभावना है। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार अधिकतम तापमान 37 से उनचालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। और अब बढ़ेंगे अगली खबर की तरफ। जल पुरुष राजेंद्र सिंह साहेबगंज के दो दिवसीय दौरे पर राजमहल पहुँचे। उन्होंने गंगा की स्वच्छता एवं अविरलता पर बल देते हुए कहा कि गंगा को स्वच्छ रखना हमारा कर्तव्य है। इस मौके पर वरिष्ठ पत्रकार मधुकर ने कहा कि लोग जल को दूषित कर रहे हैं, जो इसकी अविरल धारा को बाधित कर रहा है।
पानी ज्यादा है और आबादी कम है तो आबादी की जो गंदगी है वो इतने बड़े समुद्र में वो ज्यादा दुष्प्रभाव नहीं डालती। तो यहाँ तो पानी है, पर वो पानी ना तो अब हरिद्वार में कम हो रहा है, उसके नीचे तो कानपुर में आगे तो बिल्कुल खत्म हो जाता है। जब वो बिहार में आती है तो बिल्कुल उनका उनका पानी घट जाता है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस महीने की 24 तारीख को आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम के माध्यम से देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने इस संबंध में जानकारी साझा करते हुए कहा है कि इच्छुक लोग प्रेरक कहानियों को इस कार्यक्रम में साझा कर सकते हैं।
बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार, मलयाचल के आंचल से विंध्याचल के आँगन तक, ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 24 अप्रैल सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप अपने सुझाव पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाशवाणी दिल्ली पर भेज सकते हैं और नमो ऐप या माईगॉव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं। तो याद रखें, रविवार 24 अप्रैल सुबह 11 बजे मन की बात।
बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र के माध्यम से गरीब और जरूरतमंद लोगों को सस्ती दर पर दवाएँ उपलब्ध कराई जा रही हैं।
राजधानी रांची स्थित राज्य के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स के निकट संचालित जन औषधि केंद्र दूर दराज से आए आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए काफी मददगार साबित हो रहा है। केंद्र के संचालक राकेश कुमार का कहना है कि जो दवाइयाँ बाजार में सौ रुपए में मिलती हैं, वो इस जन औषधि केंद्र में बीस रुपए में मिलती हैं।
पर ये हो प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र। दवा यहाँ जो मिलता है मार्केट से लगभग ट्वेंटी परसेंट ही इसका एम आर पी रहता है। मार्केट में जो सौ रुपया दाम है, इसमें लगभग बीस रुपया दाम रहता है।
प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र में सस्ती दर पर जीवन रक्षक दवाइयाँ मिल जाने से आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोगों को बड़ी राहत मिली है।
जन औषधि से दवा ले रहे हैं। यहाँ पे दवा सस्ती मिलती है और मैं जहाँ भी लेता हूँ, जहाँ मुझे ज़रूरत लगता है वहाँ पे भी मैं प्रधानमंत्री औषधि ही लेता हूँ।
प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना से मैं दवा ले रहा हूँ। जहाँ भी हम जाते हैं, भारतीय प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना से ही दवा लेते हैं।
प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना जो रिम्स में खुला है, वहाँ बहुत मरीज के सुविधा और सस्ती दवाई मिलते हैं।
यहाँ पे जो मोदी जी जो दवा देते हैं उसमें कम मात्रा में यहाँ पे मिलता है, कम दाम में मिलता है, यहाँ पैसा कम लगता है और अच्छा दवाई रहता है।
प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र वाकई गरीबों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। रांची से सरिता की रिपोर्ट।
और अब अगली खबर कुछ हटकर, कभी तो फैलेगी बागे हयात में खुशबू, गुलाब खिल के फिजा को गुलाबी कर देगा। शायद इन्हीं पंक्तियों से प्रेरणा लेकर रांची जिले के नगड़ी प्रखंड की महिलाओं ने गुलाब की खेती की शुरुआत की है। महिलाएँ अपने नाम और पहचान को गुलाब के खुशबू की तरह दूर दूर तक पहुँचाने में कामयाब भी हो रही हैं।
रांची ज़िले के नगरी प्रखंड की महिलाओं ने कैश क्रॉप के क्षेत्र में एक अनूठा प्रयोग शुरू किया है। Jharkhand state livelihood promotion society के जायका प्रोजेक्ट के तहत इन महिलाओं ने गुलाब की खेती शुरू की है। स्वयं सहायता से जुड़ी महिलाओं को गुलाब की खेती से फ़ायदे मिल रहे हैं।
हम पच्चीस डिसमिल में गुलाब का खेती करते हैं और क्या बोलते हैं टपक सिंचाई।
सभी महिला हम लोग साथ रहते हैं, सभी महिला साथ मिल के खेती किए हैं और ड्रिप मिला है, टपक सिंचाई के द्वारा हम लोग सुविस्ता मिलता है, पटाने चलाने में थोड़ा सुविस्ता मिलता है।
घर के पुरुष भी महिलाओं को गुलाब की खेती में भरसक मदद करते हैं। राहुल कुमार हर दिन सुबह सुबह गुलाब की कटिंग और पैकिंग कर बाज़ार तक पहुँचाने में अपनी माँ और चाची का भरपूर सहयोग करते हैं।
ग्रुप से मिला हुआ टपक सिंचाई से जो खेती कर रही है गुलाब की, उसको हम बस उसका मार्केटिंग देखते हैं और इन लोग का मदद करते हैं जहाँ तक हो पाए, क्योंकि हम लोग जेंट्स है और किसान किसान ग्रुप में आते हैं, तो किसानी के लिए हम लोग उसमें पूरी तरह से मदद करते हैं।
Jharkhand state livelihood promotion society की ओर से नगरी प्रखंड में जायका प्रोजेक्ट के तहत गुलाब की खेती के लिए महिलाओं को कई तरह की सुविधाएँ उपलब्ध कराई जा रही हैं। न्यूनतम 25 डिसमिल भूमि के लिए जेएसएलपीएस की ओर से ड्रिप इरिगेशन की सुविधा और कृषि संबंधित जानकारियाँ महिला किसानों को दी जाती हैं।
हम कहना चाहेंगे इस क्षेत्र में कि जैसल पी पूर्व से ही महिलाओं को स्वावलंबन बनाने पे ही प्रयासरत रहा है और आज भी प्रयास कर रहे हैं, जिसके तहत हम लोग नगरी प्रखंड में महिला को टपक सिंचाई के माध्यम से फूल की खेती करवाकर उनको स्वावलंबी बना रहे हैं और वो आत्मनिर्भर बन रही हैं और फूल की खेती में इनको, इनके द्वारा बहुत ही आसानी से बाजार भी इनको उपलब्ध है और ये प्रतिदिन अपने आय भी बढ़ा रही हैं।
बात यदि फूल की खेती की की जाए तो इनमें सबसे अधिक फ़ायदेमंद गुलाब की खेती को माना जाता है। शादी ब्याह और अन्य कार्यक्रम समेत औषधीय कामों में गुलाब की डिमांड अधिक होने की वजह से इसकी खेती शुरू से ही किसानों के लिए वरदान साबित हुई है। रांची से कर्मवीर की रिपोर्ट।
जमशेदपुर के Naval Tata hockey academy ground में hockey India junior national championship की कल से शुरुआत हुई। इस चैंपियनशिप का विधिवत उद्घाटन हॉकी इंडिया के अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो निगोम्बम ने किया। उद्घाटन मैच नामधारी एकेडमी लुधियाना और जय भारत दिल्ली की टीम के बीच खेला गया, जिसमें लुधियाना ने दिल्ली को एक के मुकाबले 12 गोलों से पराजित कर दिया।
Hockey India junior academy national championship 2022 का उद्घाटन मैच आज नामधारी एकेडमी लुधियाना और जय भारत दिल्ली की टीम के बीच खेला गया, जिसमें लुधियाना ने दिल्ली की टीम को 12-1 से पराजित कर दिया।
उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए हॉकी इंडिया के अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो निगोम बम ने कहा कि 2024 के ओलंपिक में गोल्ड मेडल लाने का लक्ष्य है।
हॉकी के एक न्यू ईरा स्टार्ट हो गया। तो हॉकी इंडिया इसके लगातार उसके जोर मतलब काम करके ना हमारा लॉस्ट ग्लोरी जो है आने वाला twenty twenty four Paris Olympic में हम गोल्ड मेडल लेने का उसकी फास्ट एंड फॉरवर्ड टास्क चल रहा है।
वहीं झारखंड हॉकी संघ के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह ने कहा कि राज्य की लड़कियाँ हॉकी में हमेशा अच्छा करती रही हैं। उन्होंने कहा कि संघ अब लड़कों पर ज्यादा फोकस कर रहा है। यही वजह है कि पुरुष हॉकी टीम पहली बार सीनियर क्वार्टर फाइनल तक पहुँच पाई है। वहीं सब जूनियर में भी गोल्ड मेडल जीता है।
तो धीरे धीरे बच्चे आ रहे हैं। अब मेरा मेन फोकस लड़कों पर है। लड़कों को, लड़की मेरी बहुत ठीक है, सभी हमारी झारखंड की बेटी अच्छी परफॉर्मेंस कर रही है, अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं और अच्छे टीम में ओलंपिक से लगे सब, मगर है कि हमको उस मुकाम पर अब लड़कों को भी पहुंचाना है।
नवल टाटा हॉकी एकेडमी के सीईओ आशीष कुमार ने बताया कि यह एक नेशनल टूर्नामेंट है। इसमें देश भर से 30 टीमें भाग ले रही हैं। एक मई को फाइनल मैच खेला जाएगा।
ये second hockey India junior academy national championship है। तो जैसा आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में हॉकी के कई अकेडमीज़ हैं, तो उन सारे अकेडमीज़ के लिए ये नेशनल टूर्नामेंट है, जिसमें पूरे देश से 30 टीमें अभी यहाँ हिस्सा ले रही हैं।
चैंपियनशिप के उद्घाटन मैच के दौरान हॉकी टीम हॉकी इंडिया के अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो एवं झारखंड हॉकी संघ के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित भी किया गया। जमशेदपुर से डॉक्टर राजेश कुमार लालदास की रिपोर्ट।
एशियन कुश्ती चैंपियनशिप के दूसरे दिन भारतीय पहलवानों ने पदक जीतने के सिलसिले को बरकरार रखा। देश को हरप्रीत और सचिन ने ग्रीको रोमन में दो और पदक हासिल कराए।
और कांस्य पदक दिलाए। प्रतियोगिता के पहले दिन भारत ने तीन कांस्य पदक अपने नाम किए थे। इस तरह भारत ने पहले दो दिनों में कुल पाँच पदक जीतने में सफलता पाई। भारत के सचिन ने सड़सठ किलोग्राम वर्ग में उज्बेकिस्तान के खिलाड़ी को शिकस्त दी। वहीं बयासी किलोग्राम भार वर्ग में हरप्रीत सिंह को कांस्य पदक के मुकाबले में कतर के चोटिल प्रतिद्वंदी जफर खान से वॉकओवर मिला।
वेस्टइंडीज के हरफन मौला खिलाड़ी किरण पोलार्ड ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। पोलार्ड वेस्टइंडीज की एक दिवसीय टीम के कप्तान थे।
मैच खेले। पोलार्ड फिलहाल इंडियन प्रीमियर लीग में खेल रहे हैं। पोलार्ड ने 2013 में पहली बार वनडे में टीम की कप्तानी की थी। 2019 में उन्हें टी में कप्तानी का मौका मिला। 123 वनडे और 101 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेलने वाले इस ऑलराउंडर ने कभी टेस्ट क्रिकेट नहीं खेला। पोलार्ड दुनिया भर में निजी टी ट्वेंटी और टी टेन लीग में खेलते रहेंगे। उन्होंने 123 एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में लगभग 26 की औसत से 2706 रन बनाए। वनडे में पोलार्ड ने 55 विकेट भी लिए।
आईपीएल क्रिकेट में कल दिल्ली कैपिटल्स ने पंजाब किंग्स को नौ विकेट से पराजित कर दिया। प्रतियोगिता में आज शाम साढ़े सात बजे मुंबई इंडियंस का सामना चेन्नई सुपर किंग्स से होगा।
सबसे कम स्कोर बनाया। पंजाब की पूरी टीम 115 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। टीम के लिए जितेश शर्मा ने सबसे अधिक 32 रन की पारी खेली। वहीं कप्तान मयंक अग्रवाल ने 24 रन का योगदान दिया। पंजाब के सात बल्लेबाज दहाई का आंकड़ा भी नहीं छू सके। जवाब में दिल्ली की टीम ने 10.3 ओवर में एक विकेट गंवाकर लक्ष्य हासिल कर लिया। पृथ्वी शॉ ने 20 गेंदों पर 41 और डेविड वार्नर ने 30 गेंदों पर 60 रन की नाबाद पारी खेली। दिल्ली की टीम अब छह मैचों में तीन जीत और तीन हार के साथ छह अंक लेकर पॉइंट्स टेबल में आठवें नंबर से छठे नंबर पर आ गई है। वहीं पंजाब की टीम की ये सात मैचों में चौथी हार थी।
और इस बुलेटिन में मेरे साथ फ़िलहाल इतना ही। दीजिए इजाज़त, लेकिन चलते चलते एक नज़र अब तक की सुर्खियों पर। सिविल सेवा दिवस आज प्रधानमंत्री ने लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रदान किए पुरस्कार। श्री गुरु तेग बहादुर जी के चार प्रकाश पर्व पर लाल किला से देर शाम प्रधानमंत्री का संबोधन। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के पहले और दूसरे चरण का नामांकन जारी। पहले चरण के लिए तीन हज़ार चार सौ नवासी उम्मीदवारों ने दाखिल किया नामांकन। पांडे गणपत राय के एक शहादत दिवस पर कई कार्यक्रमों का आयोजन। मुख्यमंत्री समेत कई नेताओं ने दी श्रद्धांजलि। और मौसम का मिजाज बदलने से रांची समेत राज्य के कई जिलों में गर्मी से मिली थोड़ी राहत। आज और कल कई स्थानों पर तेज हवा के साथ बारिश के आसार।